जामताड़ा विधायक इरफान अंसारी के विवादित बयान पर सियासी बवाल मच गई है। इरफान अंसारी ने महगामा को मिनी पाकिस्तान बताया था, जिस पर बीजेपी ने इरफान पर देशद्रोह का मामला दर्ज करने की मांग की है। बीजेपी ने इरफान के इस बयान को देश को अपमानित करने वाला बयान बताया है।
अंसारी के मिनी पाकिस्तान वाले बयान पर बवाल, बीजेपी ने कहा यह है देश को अपमानित करने वाला बयान। इरफान अंसारी पर देशद्रोह का मामला दर्ज करने की मांग। इरफान अंसारी के बयान पर बवाल मचा है। जामताड़ा विधायक ने महगामा को मिनी पाकिस्तान बताया था, साथ ही कहा था कि गोड्डा में कोई मुस्लिम ही निशिकांत दुबे को हरा सकता है। इरफान ने क्या कहा था पहले वो सुनिए।
पाकिस्तान कहा जाता है। मधुपुर है आपका, जरमुंडी है, हम लोग का घर ही फुरकान साहब जरमुंडी है। तो वैसे में आप कहिएगा कि गोड्डा है हमारा। निशिकांत दुबे जी को मैं कहूँगा कि स्वेच्छा से आप है ना, आप आजमा लीजिए, आप इस बार आप नहीं जीतिएगा।
इरफान अंसारी के बयान पर बीजेपी ने पलटवार किया है। बीजेपी ने इसे महगामा के साथ देश को अपमानित करने वाला बयान करार दिया है। साथ ही इरफान अंसारी पर देशद्रोह का मुकदमा दर्ज करने की मांग की है। वहीं निशिकांत ने कहा है कि महगामा और गोड्डा को मिनी पाकिस्तान बनने नहीं दिया जाएगा। बीजेपी की सरकार बनी तो एनआरसी लागू किया जाएगा।
उन्होंने महागामा की तुलना मिनी पाकिस्तान से करके न सिर्फ महागामा की जनता, संथाल की जनता, झारखंड की जनता, बल्कि पूरे देश को अपमानित किया है और अपनी जो विकृत सोच है उसको उजागर किया है। और वो भी सिर्फ मिनी पाकिस्तान इसलिए बता रहे हैं कि वहां एक विशेष वर्ग की आबादी ज्यादा है और उनके पिता फुरकान अंसारी जी को गोड्डा का टिकट का प्रबल दावेदार बताने के लिए उन्होंने महागामा को मिनी पाकिस्तान बना दिया। हम मानते हैं ये बहुत ही संगीन मामला है और राज्य पुलिस को इस पर अविलंब कार्रवाई करनी चाहिए। इरफान अंसारी पर ऐसे भड़काऊ बयान देने के लिए देशद्रोह का मुकदमा दर्ज करना चाहिए। बहरहाल ये उनके कांग्रेस की संस्कृति रही है, इन्होंने देश को जोड़ना नहीं सिर्फ तोड़ना सीखा है।
और जो इरफान अंसारी ने कहा उसने जो है हकीकत बयां किया है कि कांग्रेस और जेएमएम की नीतियों के कारण जो मुस्लिम बढ़े हैं उसमें वो कह रहा है कि ये मिनी पाकिस्तान हो गया। गोड्डा मिनी पाकिस्तान किसी कीमत पर नहीं होगा। भारतीय जनता पार्टी की जब सरकार बनेगी यहाँ राज्य में, यहाँ एनआरसी लागू होगा, बांग्लादेशी घुसपैठियों को खदेड़ कर मारकर यहाँ से भगाया जाएगा। और जो इस मानसिकता के लोग हैं, कांग्रेस के लोग, इरफान अंसारी सहित जो भी मानसिकता के लोग हैं, उनकी मानसिकता पूरी नहीं होगी और गोड्डा लोकसभा में फिर से माननीय मोदी जी का परचम लहराएगा। भारतीय जनता पार्टी यहाँ से जीतेगी।
2019 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस ने फुरकान अंसारी का टिकट काट दिया था और विपक्ष ने प्रदीप यादव को अपना उम्मीदवार बनाया था। आने वाले 2024 के चुनाव में इरफान अंसारी एक बार फिर अपने पिता फुरकान अंसारी के लिए बैटिंग कर रहे हैं। इसे लेकर विवादित बयान देने से भी नहीं बच रहे। news11bharat के लिए देवघर से दीप नारायण के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
और इस पर अधिक बातचीत के लिए हमारे साथ लाइव चैट पर राजेश जुड़ रहे हैं। राजेश, एक बार फिर से जो है इरफान अंसारी विवादों की वजह से जो है सुर्खियों में आ गए हैं और हमेशा से जो है कहीं ना कहीं विवादित बयान देते आए हैं इरफान अंसारी, और इस बार उन्होंने कहा है कि महगामा जो है मिनी पाकिस्तान है और निशिकांत दुबे को कहा है कि उन्हें कोई हिंदू प्रत्याशी नहीं हरा सकता है, एक मुसलमान ही जो है उन्हें हरा सकता है गोड्डा में, क्योंकि गोड्डा में अल्पसंख्यक की जो है संख्या काफी ज्यादा है। क्या इस पर जो है रिप्लाई आ रहा है बीजेपी की तरफ से?
देखिए, बीजेपी का कहना है कि यह अपमान है देश का, साथ ही झारखंड का, गोड्डा का और महगामा का, क्योंकि इस प्रकार के बयान जो कहे जा रहे हैं कि वहाँ मुसलमानों की संख्या अधिक हो गई है और ये राज्य सरकार के लिए भी यह चिंता का विषय हो सकता है कि इस तरह के बयान सत्ता पक्ष के लोग दे रहे हैं। कहीं न कहीं ये घूम फिर कर आरोप लग जाएगा अगर उनके सत्ता पक्ष के लोग ही कह रहे हों कि एक स्थान विशेष जो है वह मिनी पाकिस्तान बन गया है, तो सवाल तो कई स्तर पर खड़े होते हैं। यहाँ पर गठबंधन की सरकार है जिसमें कांग्रेस बड़ी साझेदार है। देखिए, होता क्या है, डॉक्टर इरफान अंसारी के बयान कई बार ऐसे आ गए हैं जिस पर बवाल मच गया है और बहुत लोग इसे बहुत सीरियसली लेते नहीं है, खासतौर पर बीजेपी के बड़े नेता बहुत सीरियसली लेते नहीं कि कब क्या ये कहते रहते हैं। लेकिन चूंकि वो सत्ता पक्ष के हैं, एक जिम्मेवार जनप्रतिनिधि हैं, विधायक हैं और उस स्थान के बारे में कह रहे हैं जहां से कांग्रेस की ही विधायक हैं और दीपिका सिंह पांडे वहां पर से विधायक हैं। अगर ऐसा है कि वहां पाकिस्तान बन गया तो ये आरोप प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से कहीं न कहीं इस सरकार पर भी लगता है और जो वहां के जनप्रतिनिधि हैं उनके लिए भी यह बात एम्बेरेसिंग है। तो उनकी बातों को आप इस संदर्भ में देखें कि वो अपनी पृष्ठभूमि अपने पिता के लिए तैयार करना चाहते हैं। 2019 में उनके पिता फुरकान अंसारी वहां से लोकसभा का चुनाव लड़े थे और 3 बार से वो विधायक हैं निशिकांत दुबे बीजेपी के। उन्हें किसी प्रकार से शिकस्त देने के हर प्रयास किए जा रहे हैं। ये पृष्ठभूमि तैयार करने के दृष्टिकोण से ऐसा बयान दिया गया है कि वहाँ मुसलमानों की संख्या अधिक है और मुसलमान अगर वहाँ हैं, अगर संख्या उनकी अधिक है, कई देश में कई ऐसे जिले हैं, कई क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर मुसलमानों की संख्या अधिक है, तो इसका अर्थ यह नहीं कि वो पाकिस्तानी है, वो भारतीय है और भारत में रहते हैं और भारत के बारे में सोचते हैं और यहाँ वो यहाँ के नागरिक हैं। तो इस तरह का बयान देकर कहीं न कहीं ये सत्ता पक्ष के लोगों को लोग संकट में डाल देते हैं और बीजेपी ने इसकी कड़ी निंदा की है और कहा है कि संथाल परगना में जिस प्रकार से वहाँ की डेमोग्राफी बदली है। जब उसकी सरकार आएगी, यानी जब यहाँ पर झारखंड में सरकार बीजेपी के नेतृत्व में बनेगी तो एनआरसी कराई जाएगी। आज भी बयानबाजी इस बात को लेकर हुई कि बांग्लादेशी घुसपैठियों के विषय पर दीपक प्रकाश ने कहा कि सारी चीजें सबको मालूम है कि वहां क्या हो रहा है, बांग्लादेश से कैसे यहाँ लोग आ रहे हैं और उनका क्या इस्तेमाल किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इसका राजनीतिक इस्तेमाल किया जा रहा है, वोट बैंक के रूप में इनका इस्तेमाल किया जा रहा है। जबकि मैं आपको बता दूं कि कल शाम में जब आलमगीर आलम बेंगलुरु से वापस आए तो एयरपोर्ट पर मीडिया कर्मियों से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि जब रघुवर सरकार थी उस समय दिनेश उरांव विधानसभा अध्यक्ष थे और सदन में ये बात उठी थी, तो उन्होंने यानी आलमगीर आलम ने कहा था कि इसकी जांच कराई जानी चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। और अभी फिलहाल जो अगर स्थिति है, अगर लगता है ऐसा कि घुसपैठी है तो सरकार जांच करा सकती है। उन्होंने तो साफ तौर पर यह भी कहा कि अगर घुसपैठिए हैं तो उन्हें बाहर निकाला जाना चाहिए, उन्हें कोई इस पर आपत्ति नहीं है, क्योंकि ये एक राज्य सरकार का ही नहीं बल्कि केंद्र सरकार की जिम्मेवारी भी बनती है कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा की सुरक्षा की जाए। और गाहे बगाहे अगर कोई इन्फिल्ट्रेशन होता है, घुसपैठ होता है, तो उस समय राज्य सरकार की भी भूमिका बनती है, यानी केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों की भूमिका घुसपैठ रोकने में हो सकती है। तो समेकित रूप से इस समस्या का समाधान किया जाना चाहिए जो अभी तक नहीं हो पाया है। लेकिन राजनीति जरूर गाहे बगाहे चलती रहती है। अभी फिलहाल कोर्ट की टिप्पणी के बाद, निर्देश के बाद जब शो कॉज जारी किया गया है, नोटिस जारी किया गया है कोर्ट के द्वारा केंद्र सरकार और राज्य सरकार को इस विषय पर, तो उसके बाद ये चर्चा फिर से गर्म हो गई है कि बांग्लादेशी घुसपैठिए का मामला जो है आखिर वहाँ की जो सामाजिक और आर्थिक स्थिति को प्रभावित कर रही है और राज्य सरकार उसे इस ओर ध्यान नहीं दे रही है। बीजेपी का सीधा आरोप है कि सरकार जानबूझकर आंख मूंदे हुए है, लेकिन इरफान अंसारी का यह बयान जो कि महगामा एक पाकिस्तान, मिनी पाकिस्तान बन गया है, यह किसी भी दल के किसी भी जनप्रतिनिधि हो या सदस्य हो, कार्यकर्ता हो, सामान्य लोग हो, आम जनता हो, किसी को भी यह अच्छा सुनने में नहीं लगेगा। भले उनका बयान जो है कुछ और इशारा करता हो कि वहां पर अगर एक कैंडिडेट ऐसे मुस्लिम समाज का कैंडिडेट दे दिया जाए और वोटर की संख्या इतनी अधिक है उनके अनुसार, तो एक वो जीत सकता है। उनके पिताजी वहां से चुनाव लड़ चुके हैं लेकिन हार गए। एक बार फिर से लोकसभा चुनाव करीब आ रहा है, तो ऐसे में एक माहौल बनाने का संभवतः उनकी ओर से प्रयास होगा। लेकिन इरफान अंसारी ने कहा है कि उनके बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है, तो जाहिर सी बात है कि अब इस ऐसे बयानों पर बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं होनी चाहिए कि मेरे देश में ही कोई ऐसा क्षेत्र है कि जो मिनी पाकिस्तान हो। ये सभी के लिए शर्मनाक बात है और इसकी निंदा बीजेपी ने भी की है। और मुझे लगता है कि सत्ता पक्ष के लोग जो भी कुछ सुनेंगे कहेंगे तो वो भी कहेंगे कि नहीं, इस तरह की बातें उचित नहीं है। अनुष्का।
जी राजेश, और कहीं ना कहीं बीजेपी का भी कहना है कि जो महगामा के जो लोग हैं उनका अपमान है ये बोलना कि वो मिनी पाकिस्तान है। जी राजेश।
मैंने कहा ना कि ये कहीं पर भी इस तरह की बात करना कि कोई देश है, अगर हम ये कह दें कि कोई अमेरिका यहाँ पर बसा हुआ है और चूंकि पाकिस्तान से हमारे संबंध अच्छे नहीं रहे हैं, कभी नहीं रहे हैं, और हमें पता है कि देश में के कुछ क्षेत्रों में आतंकी संगठनों को उसका समर्थन मिलता रहा है, तो ऐसे में पाकिस्तान के बारे में बता देना कि यह मिनी पाकिस्तान बन गया है, ये बिल्कुल उचित नहीं है। बीजेपी ने तो इसकी घोर निंदा की है और मुझे लगता है कि कोई भी दल भी इस बात को ठीक नहीं कहेगा, उचित नहीं कहेगा और इसकी आलोचना ही करेगा। और महागामा के लोगों को तो निश्चित रूप से यह शॉकिंग होगा कि उनके क्षेत्र को कह दिया गया कि ये मिनी पाकिस्तान है। राजनीतिक स्वार्थ की पूर्ति के लिए कोई राजनेता इस तरह के बयान कर दे या कोई और इस तरह के जो आपत्तिजनक बयान दे दे, ये उचित नहीं है। और फिलहाल बीजेपी ने कहा है कि संथाल परगना में अगर उनकी सरकार राज्य में बनेगी तो वहाँ पर एक मिनी एनआरसी कराया जाएगा, यानी जो एनआरसी स्टेट लेवल पर कराया जाएगा, क्योंकि अभी तक इस राज्य में कभी हुआ नहीं है, चूंकि कहीं नहीं हुआ, इसलिए बीजेपी ये राजनीतिक बयानबाजी है, इसके पीछे का स्वार्थ आप भी समझ रही हैं और मैं भी समझ रहा हूं और लोग भी समझ रहे हैं कि इसके पीछे का निहितार्थ क्या है इस तरह के बयान का।
जी राजेश,
अनुष्का।
धन्यवाद राजेश तमाम जानकारियों के लिए। और इस पर और अधिक बातचीत करने के लिए जामताड़ा विधायक इरफान अंसारी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं। इरफान जी, क्या आपकी जो ये बयान है ये इसे तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है क्या, या फिर जो आपका बयान है वो सच है? क्या कुछ आप कहना चाहेंगे इस पूरे विवादित बयान को लेकर?
विवादित बना देते हैं। और रही बात, मैं सेकेंड टाइम का एमएलए हूँ, कांग्रेस पार्टी का वही नेता हूँ, और मैं महागामा को मिनी पाकिस्तान कैसे बोलूंगा?
मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। और जो मीडिया आए थे हमारे पास, अगर आप पूरा सेंटेंस को देखिएगा, पूरा मैं वीडियो क्लिप को देखिएगा, तो हमने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के लोग पाकुड़ हो या साहेबगंज हो उसको बांग्लादेश बोलते हैं, और बीजेपी के लोग महगामा हो, मधुपुर हो या जामताड़ा उसको मिनी पाकिस्तान बोलते हैं। तो ये मैंने कहा था और मेरे बात को क्रॉप करके चला दिया। तो कम से कम मैं उस पर मानहानि का दावा पेश कर रहा हूँ। जो मीडिया को मैंने कहा वो मुझसे माफी भी मांगा कि सर मैंने ये नहीं कहा था, उल्टा चला दिया। तो कहने का मतलब भारतीय जनता पार्टी क्या चाहती है राज्य में? उनके पास क्या मुद्दे नहीं है क्या? एनआरसी क्यों बोल रहे हैं बाबूलाल जी, बताइए, क्या इसकी आवश्यकता है झारखंड को क्या? जब हमारे डायनामिक मुख्यमंत्री आदरणीय hemant soren जी इतना अच्छा राज को चला रहे हैं, अगर आप शहर से निकलेगा बाहर, जनता से पूछिएगा तो जनता इतना खुश है, हम लोग इतना अच्छा काम कर रहे हैं, जनता का दिल जीत रहे हैं, और बेवजह मुद्दा बताइए मिनी पाकिस्तान इरफान अंसारी बोल दिया। अरे हम क्यों बोलेंगे भाई मिनी पाकिस्तान? पाकिस्तान से क्या लेना देना है हम लोगों को? ये बीजेपी के पास कोई मुद्दा नहीं है, केवल हिंदू मुस्लिम, पाकिस्तान बांग्लादेश, एनआरसी। बताइए, मुझे बुरा इस बात का लगा जब भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने कोर्ट में जामताड़ा का नाम ले लिया, तो जामताड़ा में कह रहे हैं कि बांग्लादेश घुसपैठ हो गया। अरे भाई कोई घुसपैठ नहीं है, हमारा वातावरण वहाँ बिल्कुल सही है, हम सभी धर्मों का सम्मान करते हैं, सबको लेके चलते हैं। लेकिन इस तरह की ओछी बातें अगर कोई करता है तो ये मैं इसका कंडेम करता हूँ और मैं कार्रवाई की मांग करता हूँ।
इरफान जी, बीजेपी के तरफ से ये भी बयान आ रहा है कि आपने गोड्डा की जो जनता है उसका अपमान किया है, सिर्फ मिनी पाकिस्तान बोलकर, इस पर क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, अपमान तो मैं नहीं, अपमान वहाँ के जो सांसद करते हैं। बताइए, हमारे दलित भाइयों को, आदिवासी भाइयों को पैर धुला के पानी पिलवा देते हैं, ये तो अपमान है ना। लोगों को नीचा दिखा रहे हैं, आपसी भाईचारगी को तोड़ रहे हैं, हिंदू मुस्लिम का जहर हमारे युवाओं में भर रहे हैं। तो ये माफी तो उनको मांगनी चाहिए। हमने क्या कहा? हमने कहा ये बीजेपी की भाषा मैंने बोल दिया, ये तो माफी की क्या बात उठता है मैडम। गोड्डा मेरा घर है, गोड्डा के लोग मुझे जानते हैं। आज आप देखिएगा कि मैं सभी समुदाय को जोड़ने का काम करता हूँ, कोई हमारे अंदर कोई नफरत नहीं है, हम सेकुलर आदमी है। और मुझे अफसोस बात का लगा कि बीजेपी के जो अभी अभी आए हैं भाजपा में बाबूलाल जी, वो हमारे गार्जियन है, मैं उनका सम्मान करता हूँ। मैडम आपको याद होगा, अगर आप, मैं वीडियो क्लिप भी आपको दे दूंगा, बाबूलाल जी ने मंच पे मेरे बारे में कहा था कि Irfan Ansari is a secular leader and I never seen this type of leader. मैं जीवन में नहीं देखा इतना अच्छा लड़का को। और आज जब भाजपा में चले गए, अब मुझे सांप्रदायिकता से जोड़ दे रहे हैं। तो ये जब आप जेवीएम में थे तो ठीक थे, सेकुलर थे, आप भाजपा में आ गए तो आप कट्टरता आपके अंदर भर गई, नस नस में लगता है एकदम नफरत समा गया है। तो मैं इतना जरूर कहूंगा, हमारा झारखंड नफरत से नहीं चलेगा, मोहब्बत से चलेगा।
जी
और जिस तरह हमारे राहुल गांधी जी मोहब्बत का पैगाम फैला दिए, कर्नाटका हम लोग जीते, हम लोग सबका सम्मान करते हैं, हम लोग एक एक लोगों का सम्मान किए, हम लोग भगवान बजरंग बली जी का सम्मान किए, जिसका परिणाम है कर्नाटका हम लोग जीते। और निश्चित तौर पर हम ये कहेंगे कि बाबूलाल जी जो है वो जो सपना देख रहे हैं कि हम अगर सरकार में आएंगे तो एनआरसी झारखंड में लागू करेंगे, उसी का ये सब खुन्नस निकाल रहे हैं।
जी
कहीं इरफान अंसारी नहीं बोल सकता है कि पाकिस्तान, हम पाकिस्तान को देखना नहीं चाहते हैं, हम चाइनीज को देखना नहीं चाहते, हम बांग्लादेश को देखना नहीं चाहते हैं। आप इतिहास रिकॉर्ड देख लीजिएगा।
जी
लेकिन कभी कभी अफसोस होता है इस तरह की बातें करते हैं इरफान अंसारी से। जी मैडम,
जी, बहुत बहुत धन्यवाद इरफान जी हमारे साथ जुड़ने के लिए।
बेवजह मैडम इस न्यूज को इसको डिलीट मारिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। लोग जानते हैं, मेरे नेचर को जानते हैं, मेरे विश्वसनीयता को लोग जानते हैं कि मैं कितना सेकुलर हूँ, मैंने कितना मंदिर बनवा दिया। क्या निशिकांत जी, क्या बाबूलाल जी, बताइए कितना मस्जिद आपने बनवाया, बताइए, क्या एक भी दिखा सकते हैं क्या? सेकुलरिज्म का पाठ हमें ना पढ़ाए। और मैं कह देना चाहता हूँ कि झारखंड में भाजपा की सरकार बनेगी ही नहीं।
धन्यवाद इरफान जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपनी बातों को हमारे समक्ष रखने के लिए, क्या कुछ सच है और क्या नहीं।
ठीक है मैडम, इसको क्लोज करवाइए मैडम। ठीक।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। news11 bharat, सच है तो दिखेगा।